हाय गाइस, welcome back. और आज की इस वीडियो में मैं आपको रिव्यू देने वाला हूं himalaya yashtimadhu gastric wellness tablets का। अब yashtimadhu क्या होता है सबसे पहले ये जानना जरूरी है। yashtimadhu एक संस्कृत का शब्द है, हिंदी में इसका नाम होता है मुलेठी। और मुलेठी को आप सभी लोग जानते हैं, कभी ना कभी यूज़ भी कर चुके होंगे। मुलेठी का इस्तेमाल हम लोग जनरली करते हैं गला बैठ जाने पर, गला ख़राब हो जाने पर, खांसी हो जाने पर। खांसी, जुकाम, गला ख़राब, जितनी भी रेस्पिरेटरी संबंधित जो समस्याएँ होती है उनमें हम मुलेठी को काफ़ी समय से यूज़ करते आ रहे हैं। लेकिन मुलेठी का यूज़ सिर्फ गला ख़राब होने तक ही नहीं है, ये एसिडिटी के लिए भी, पित्त की समस्याओं के लिए भी काफ़ी उपयोगी है। उसी के बारे में आज मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। फ्रेंड्स, एसिडिटी के जितने भी पेशेंट हैं, जिनको heartburn रहता है, जिनको अल्सर की समस्या है, जिनको बहुत ज़्यादा एसिड बनता है, हमेशा जलन सी महसूस होती है, उल्टी आ जाती है जिनको खाना खाने के बाद एसिडिटी की वजह से, तो ऐसे जितने भी पेशेंट हैं वो जनरली जो मेडिसिन लेते हैं वो लेते हैं एंटासिड्स, जो एलोपैथी मेडिसिन होती है, जो कि आपकी एसिड की प्रोडक्शन पे रोक लगाती है। अब उन दवाइयों के कहीं ना कहीं लॉन्ग टर्म में साइड इफेक्ट हैं। जब आप एंटासिड को यूज़ करते हैं तो आपकी कैल्शियम की, विटामिन डी थ्री की, विटामिन बी ट्वेल्व की एब्जॉर्प्शन कम हो जाती है। क्यों कम हो जाती है? क्योंकि इनको डाइजेस्ट होने के लिए, इनको एब्जॉर्ब होने के लिए आपको स्टमक में एसिड की ज़रूरत होती है। आपके स्टमक में जो एसिड बनता है वो काफ़ी उपयोगी है आपके लिए, आपके फूड को डाइजेस्ट करने के लिए वो ज़रूरी है, आपके फूड को एब्जॉर्ब कराने के लिए भी वो ज़रूरी है, आपका लीवर ठीक से काम करे इसीलिए भी आपके एसिड बनना आपके पेट में बहुत ज़रूरी है। लेकिन जब वो एसिड ज़रूरत से ज़्यादा बनने लगता है तब प्रॉब्लम हो जाती है। तो उसको कंट्रोल करने के लिए एंटासिड्स लेने की बजाय, जिसके कि लॉन्ग टर्म में काफ़ी ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिलते हैं, आप कुछ आयुर्वेदिक देसी चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं। उन्हीं में से एक है yashtimadhu। yashtimadhu यानी कि मुलेठी। अब मुलेठी की जो तासीर होती है वो आयुर्वेद के हिसाब से ठंडी मानी जाती है और ठंडी तासीर वाले जितनी भी चीज़ें आती है वो सभी एसिडिटी के लिए काम करती है। जैसे कि आंवला चूर्ण है, आंवला चूर्ण ठंडा होता है तो आप उसको एसिडिटी के लिए ले सकते हैं। मुलेठी की तासीर भी ठंडी होती है तो आप इसको एसिडिटी को ख़त्म करने के लिए ले सकते हैं। जो हिमालय ने मेंशन किया है वो क्या है कि yashtimadhu is useful in heartburn. Heartburn का मतलब यानी कि जब आपका एसिड ज़्यादा बन गया है और आपकी फूड पाइप में आ गया है, आपको चेस्ट में जलन महसूस हो रही है एसिडिटी की वजह से, तो उसको heartburn बोला जाता है। Acid peptic disorders, acid peptic disorders कौन से होते हैं? एसिड की वजह से आपको पेप्टिक अल्सर की अगर समस्या हो गई है, आपके कोई जख्म हो गया है आपकी फूड पाइप में या स्टमक में, आपकी स्टमक लाइनिंग जो होती है वो भी ख़राब हो जाती है, उसमें इन्फ्लेमेशन हो जाती है, इनको पेप्टिक डिसऑर्डर्स बोला जाता है। एंड सपोर्ट्स हेल्दी डाइजेशन, और आपके डाइजेशन को, एक हेल्दी डाइजेशन को ये सपोर्ट करता है।
तो जो एक टैबलेट है उसमें ढाई सौ एम जी yashtimadhu का एक्सट्रैक्ट फॉर्म डाला गया है। yashtimadhu यानी कि मुलेठी मैं आपको बता चुका हूँ। तो पर टैबलेट ढाई सौ एम जी आपको एक्सट्रैक्ट फॉर्म में मुलेठी मिलेगी, जो कि इक्वल है आधा चम्मच मुलेठी के। अगर आप इसकी दो टैबलेट लेते हैं तो समझ लीजिए आपने एक चम्मच मुलेठी खा ली। वैसे तो मुलेठी का जो स्वाद होता है वो मीठा होता है, आप उसको पाउडर फॉर्म में भी लेना चाहें तो ले सकते हैं। आप मुलेठी को एक चम्मच पानी में भी आप डाल के, एक चम्मच आप मुलेठी ले लीजिए और एक गिलास पानी में भी डाल के आप उसको मिक्स करके पी सकते हैं एसिडिटी के लिए। और अगर आप पाउडर फॉर्म लेने में असमर्थ हैं, आपसे नहीं लिया जाता, तो आप himalaya yashtimadhu gastric wellness tablets भी ले सकते हैं। इसका जो एक्सपीरियंस मेरे साथ है वो काफ़ी अच्छा है। आजकल की जो लाइफस्टाइल है, आप लोग जानते हैं कि आपका जो फूड है वो बाहर से अगर आप खाते हैं तो फूड बाहर से खाने के बाद जो मिर्च मसाले होते हैं वो आपको कहीं ना कहीं नुकसान देते हैं, आपको कहीं ना कहीं एसिडिटी बढ़ा देते हैं। काफ़ी दिन तक लगातार अगर आप बाहर के फूड का सेवन करते हैं या फिर आप ज़्यादा मिर्च मसाले वाला खाना खाते हैं या फिर आपका सीडेंट्री लाइफस्टाइल है जिसके चलते आपको एसिड ज़्यादा बन रहा है, तो किसी भी समस्या में himalaya yashtimadhu का आप सेवन कर सकते हैं। अगर टैबलेट इसको मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ टैबलेट किस तरह की हैं। ये देखिए, इस तरह की कुछ इसकी टैबलेट दिखाई देती हैं और इन टैबलेट्स का भी टेस्ट मीठा ही है। आप इसको पानी के साथ ले सकते हैं। आप इसको कब लें वो मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपको ज़्यादा एसिडिटी की प्रॉब्लम है, आपको एसिड बना हुआ है, आपको heartburn हो रहा है, तो आप दो गोली निकाल के इसकी खा सकते हैं। अदरवाइज़ आप खाना खाने से पहले भी ले सकते हैं इसको और बाद में भी ले सकते हैं। अगर ज़्यादा प्रॉब्लम है, ज़्यादा एसिड की प्रॉब्लम है और आपको भूख भी नहीं लग रही है एसिड बढ़ने की वजह से, तो आप इसको खाना खाने से पहले ही ले लीजिए। इसके अलावा आप जब भी आवश्यकता महसूस हो, जब भी आपका heartburn हो, जब भी आपको लगे कि एसिड मेरे बॉडी में ज़्यादा, मेरे पेट में ज़्यादा बन रहा है जिसकी वजह से मुझे जलन हो रही है या फिर भूख नहीं लग रही है, या फिर स्किन पे कई बार क्या होता है कि एसिड बढ़ जाने से रेडनेस भी आ जाती है, जीभ पे, जीभ के आसपास जो है छाले हो जाते हैं, मुंह में छाले हो जाते हैं, तो ऐसी जो भी आपको समस्याएं हैं पित्त से संबंधित, एसिड से संबंधित, उसमें आप इसका यूज़ कर सकते हैं। एक जनरल जो आपको डोज लेनी होती है वो ये लेनी होती है कि दो कैप्सूल आप सुबह ले लीजिए, दो टैबलेट आप सुबह ले लीजिए, एक से दो लिखा है, ज़्यादा प्रॉब्लम है तो दो ले लीजिए, कम प्रॉब्लम है तो एक ले लीजिए। एक, एक से दो टैबलेट सुबह और एक से दो टैबलेट शाम को। चाहे तो खाना खाने से पहले भी ले सकते हैं, खाना खाने के बाद भी ले सकते हैं। और जिस भी समय आपको दिन में एसिड महसूस हो आप उस समय भी इसका सेवन कर सकते हैं। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, ये पूरी तरह से नेचुरल है। मेरा जो एक्सपीरियंस है इसके साथ वो काफ़ी अच्छा है। जब भी मुझे थोड़ी सी भी एसिडिटी फ़ील होती है, चाहे वो गलत खान पान की वजह से हो, कई बार जैसे हम भी टेस्ट की वजह से ज़्यादा थोड़ा सा तला हुआ खाना खा लेते हैं या फिर थोड़ा सा स्पाइसी फूड खा लेते हैं, तो उसके बाद में अगर एसिडिटी फ़ील होती है तो एंटासिड्स ना खाने के बजाय आप इसको खा सकते हैं। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, ये काफ़ी अच्छा काम करता है। सिक्सटी टैबलेट की ये पैकिंग आती है। अगर इसके प्राइस की बात करें तो एक सौ बावन रुपये का ये है। कहीं ना कहीं अमेज़ोन पे आपको एक सौ तीस पैंतीस के आसपास मिल जाएगा, जो कि एक काफ़ी अच्छी डील है सिक्सटी टैबलेट्स के लिए।
तो फ्रेंड्स, ये थी मेरी तरफ से एक छोटे से इन्फॉर्मेशन himalaya yashtimadhu के बारे में। आपका कोई सवाल है या सुझाव है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब जरूर दूंगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे भी मैं आपको ऐसा कंटेंट देता रहूँ। Thanks a lot for your time. Bye bye.